एक बार धार भी आपको लिए चलते हैं। दीपक हमारे सहयोगी यहाँ पर जुड़े हैं और बता दें आपको कि धार में यहाँ पर इस मतदान केंद्र पर महिलाओं की बड़ी संख्या देखी जा रही है, लाइन लगी हुई है। बात करिए दीपक जरा और तस्वीरें भी हम तक पहुंचाइए। आधी आबादी काफी उत्साहित आज मतदान को लेकर, वोट डालने को लेकर।
बिल्कुल जया, अब मतदान केंद्रों पर लंबी लंबी कतारें देखने को मिल रही है, पर उससे पहले एक बड़ी ब्रेकिंग मैं आपको दे दूं कि चुनाव कर्म में एक कर्मचारी की मौत हो गई है, जो रात को सामग्री वितरण में जिनकी ड्यूटी लगी थी, सुमन वासने नाम बताया जा रहा है उनका, और रात में जब वो घर पहुंचे सामग्री वितरण के बाद तो बताया जा रहा है कि हृदयाघात से उनकी मौत हो गई। उसके बाद अब हम देखें यहाँ पर कि मैं इस समय हूँ धार के बूथ क्रमांक पच्चीस पर। ये पीडब्ल्यूडी ऑफिस में बनाया गया बूथ है और इस बूथ पर मतदाताओं का उत्साह जो आप देख सकते हैं कि इन लंबी कतारों से उत्साह को देखा और समझा जा सकता है। जहां पुरुषों की लंबी कतारें हैं, उसके साथ ही जो है वो महिलाओं की काफी लंबी लाइन लगी हुई है। काफी महिलाएं जो है वो सुबह से ही पहुंची है। आप समझ सकती हैं कि सुबह सुबह का जो वक्त होता है महिलाओं के लिए खासा व्यस्तता भरा होता है, बावजूद सारे काम छोड़कर जो है वो सबसे पहले वोट देने वाला जो नारा है उसको चरितार्थ करते हुए काफी संख्या में महिलाएं यहाँ पर पहुंची है। महिलाओं के साथ साथ कई ऐसे युवतियां भी हैं जो पहली बार वोट डालेगी, जो नौ मतदाता हैं जो पहली बार अपना वोट डालने जा रही है। जया, मैं बात करना चाहूंगा उनसे और आप देखिए कि किस तरह से इनमें उत्साह है। पहली बार, क्या शुभ नाम है आपका?
दर्शी जैन।
आप पहली बार वोट डालने आ रही हैं?
जी।
किन मुद्दों को लेकर आ रही हैं आप वोट डालने? क्या कुछ सोच रखा आपने, आप पहली बार वोट डाल रही हैं?
आ, कि हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है वो इम्प्रूव हो सके अगर हम आ, सही कैंडिडेट को चुनेंगे तो।
और इसके अलावा क्या किस तरह के मुद्दे आपके जहन में हैं जिनको लेकर लगता है कि मतदान उसी पक्ष में होना चाहिए?
और जो एनवायरनमेंट है हमारा वो क्लीन हो सके। और आ,
बिल्कुल, बहुत अच्छी बातें कर रही हैं। आप भी पहली बार वोट डालने आ रही हैं क्या?
नहीं, सेकंड टाइम है मेरा तो।
आप, आप बताएं, यहाँ महिलाएं काफी संख्या में, हम उनसे भी बात करते हैं कि जो सब काम छोड़कर पहुंची है, आप किन मुद्दों को लेकर वोट डालने के लिए पहुंची है?
देश के विकास के लिए जो अभी चल रही है लहर, उसी के अकॉर्डिंग जैसे हमारे मोदी जी ने काफ़ी सारे प्रयास किए हैं, उसी उन्हीं मुद्दों को लेकर मेरा वोट भाजपा को है।
धार भोजशाला मुद्दे को लेकर भी जाना जाता है, तो क्या कहीं ना कहीं इस चुनाव में भोजशाला मुद्दा आप मानती हैं?
जी, बहुत बहुत अहम है और राम मंदिर के बाद तो भोजशाला और ज़्यादा अहम है और उसका मैटर क्लीन होना भी बहुत ज़रूरी है।
आप क्या मानती, किस तरह के मुद्दे हैं जो इस चुनाव में आज मतदान को लेकर?
यही कि देश जागरूक हो और हमारी भोजशाला धार की भोजशाला के लिए डालना चाहते हैं।
देखिए जया, मैं महिलाओं के साथ साथ आप देख सकती हैं कि कितने काफी संख्या में जो है वो पुरुष मतदाता भी पहुंचे हैं और काफी लंबी लाइनें लगी हैं पुरुष मतदाताओं की। यहाँ पर मैं बता दूं कि इस पोलिंग बूथ पर लगभग एक घंटे के दरमियान पांच प्रतिशत से ज्यादा मतदान हो चुका है। हमारे साथ कुछ पुरुष मतदाता भी हैं जिनसे हम बात करते हैं। दादा, आप वोट डालने आए हैं और सुबह सुबह का वक्त है, क्या कुछ मुद्दे आपके जहन में?
ये तो लोकतंत्र का महापर्व है, इसमें वोट डालना जरूरी है। क्या
क्या देखते हैं आप, कितना विकास हुआ देश में और कितना और होना चाहिए?
देश में विकास तो बहुत हुआ है और इस विकास को और आगे बढ़ाना है।
आप क्या मानते हैं, क्या मुद्दे?
बस यही है मुद्दे कि विकास हो रहा है और विकास होगा।
आप, आप भी वोट डालने पहुंचे हैं, क्या करते हैं आप?
जी हाँ, मैं बैंक में हूँ और चुनाव का पर्व देश का गर्व, हर
दीपक,
दीपक, युवाओं से बात कीजिएगा, पीछे युवा भी दिख रहे हैं, जरा उनसे बातचीत कीजिए, उनके क्या मुद्दे हैं?
मतदाता को से अधिक से अधिक वोट।
बिल्कुल, काफी संख्या में युवा भी पहुंचे हैं। आप बताएं, आप किस मुद्दे को लेकर जो है वो वोट के लिए पहुंचे हैं?
वोट डालना अपना सबका अधिकार है, सबको डालना ही चाहिए। हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करता हूँ मैं, मैं तो वकील हूँ, तो मेरे हिसाब से तो वोट डालना सबका एक अपना अधिकार है, तो अपना अधिकार का सबको उपयोग करना ही चाहिए।
दीपक, मुद्दों के साथ साथ जरा इन तमाम मतदाताओं से प्रत्याशियों को लेकर भी बातचीत करिए।
आप, आपका क्या नाम? क्या, क्या?
प्रत्याशी एक तरफ जब सावित्री ठाकुर मैदान में है, दूसरी तरफ राधेश्याम मुवेल, और विधानसभा चुनाव में धार ने कांग्रेस का काफी सपोर्ट किया है।
बिल्कुल,
इस बार क्या रुख है यहाँ के मतदाताओं का, स्थानीय मुद्दे या देश के मुद्दे, राष्ट्रीय मुद्दे, जरा इस विषय पर भी बात करिए उनसे।
बिल्कुल, बिल्कुल। आ, इस समय भाजपा की तरफ से सावित्री ठाकुर है, कांग्रेस की तरफ से राधेश्याम मुवेल है।
हम्म।
क्या सोचते हैं दोनों प्रत्याशियों के बारे में, आपकी क्या,
दोनों अपने अपने कर्तव्य के प्रति बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, दोनों के हिसाब से अच्छा कर रहे हैं, देश के आगे मतलब सहयोग दे रहे हैं, अच्छा विकास हो रहा है उनकी तरफ से अच्छे से।
और राष्ट्र के विकास को लेकर क्या सोचते हैं आप?
हाँ, विकास को सब बहुत अधिक हुआ है, आगे होना भी चाहिए। बस।
तो जया, देखिए, तमाम लोगों के अपने अपने मुद्दे पर राष्ट्र का विकास, हिंदुत्व का मुद्दा और तमाम इस तरह के मुद्दे, जैसे हमने नौ मतदाताओं से बात की, उन्होंने कहा कि एजुकेशन को लेकर जो है वो एक प्रमुख मुद्दा है। एजुकेशन भी वो चाहते हैं, युवा चाहते हैं कि एजुकेशन के बाद उन्हें सुलभ तरीके से रोजगार उपलब्ध हो, उनकी योग्यता के आधार पर जो है वो रोजगार उपलब्ध हो।
जी।
तो युवाओं के अपने मुद्दे हैं, महिलाओं के अपने मुद्दे हैं, बुजुर्गों के।
और देखिए दीपक, सबसे बड़ी बात यह है आ, कि ये अभी तक जितने लोगों से हमने बात की, जितने मतदान केंद्रों पर आप पहुंचे हैं, हमने दर्शकों को तस्वीरें दिखाई, ये मतदान केंद्र एक तरह से मिसाल पेश कर रहा है। एक बड़ा मैसेज, एक बड़ा संदेश। आप देखिए धार के इस मतदान केंद्र पर एक लंबी कतार दिखाई दे रही है। ये बता रहा है कि धार के मतदाता कितने उत्साहित हैं।